तो भाइयों एक और बार आप सभी का स्वागत है हमारे आज के एक नए वीडियो में। और आज जिस गेम को हम लोग खेलने वाले हैं उसे बाहर के देश में बहुत ज्यादा लोग खेल रहे हैं और बहुत ज्यादा पसंद कर रहे हैं। इस गेम का नाम है Supermarket simulator. और इस गेम में हमें एक SUPERMARKET दिया जाएगा जिसे हमें लॉस से प्रॉफिटेबल बनाना है। बट इतना आसान नहीं होने वाला है भाई जितना मैं बोल रहा हूँ, क्योंकि इस गेम में बहुत सारे लोग लॉस करके चले गए हैं। वैसे में हम लोग ट्राई करेंगे, एज ए इंडियन हम लोगों को बिजनेस पता है तो ट्राई करते हैं इस SUPERMARKET को प्रॉफिटेबल बनाना और जाते हैं गेम में। इसी बात पे लाइक कर देना, इस वीडियो पे पांच लाख लाइक हो गए और एक लाख कमेंट हो गए तो मैं रियल लाइफ में एक SUPERMARKET स्टोर ओपन कर दूंगा पक्का। देखो कर दो, फिर आ जाओ गेम में जाते हैं। तो चलो फिर स्टार्ट करते हैं न्यू गेम और देखते हैं क्या है इस गेम में। ओ भाई ये क्या हो गया? अच्छा आ गया, मैं बोला कुछ तो लफड़ा हो गया गेम में। और ये बेटा रिलीज है तो मतलब अभी प्रॉपर रिलीज नहीं हुआ है गेम का, तो देखना है हमें कि ये गेम क्रैश वगैरह तो नहीं होता है ना। अच्छा ये कंप्यूटर पे हमें आना है क्या? यहाँ पे कंप्यूटर है, एक स्विच बोर्ड है। एक मिनट, बटन से क्या होगा? अच्छा लाइट ऑन हो रहा है, बंद कर देता है भाई। सेंसिटिविटी बहुत ज़्यादा है, सेंसिटिविटी मेरे को थोड़ा लो करने दो भाई, बहुत ज़्यादा ये है तो। उसके अलावा ये है कैशियर। I think हम यहाँ से लोग जो भी खरीदेंगे ना उसको कैश में पैसे लेंगे और मतलब बिलिंग सेंटर है सिंपल बताया जाए तो। ये एक टेबलेट है और एक कंप्यूटर है कैश रजिस्टर वाला। ये एक मोबाइल भी है साथ में। ये मोबाइल नहीं, ये आ, कार्ड स्वाइप करने वाला आता है वही है। हाँ, और दो रैक है जहाँ पर सामान हम लोग रखेंगे। बट सामान लाएंगे कहाँ से? I think यहाँ पे ना एक पीला मार्क आ रहा है, यहीं से लाना होगा। एक बार मेरे को ना अपना शॉप देख लेने दो भाई। और शॉप में बाहर की साइड देखे तो कुछ ऐसा खास है भी नहीं। एक कचरे की पेटी है और यहाँ पे कचरा है, एक साइकिल है, यहाँ पे स्टोरेज है। भाई ये स्टोरेज हमारा है क्या? I think नहीं, आने वाले टाइम में भी हम लोग इसको खरीद पाएंगे। और SUPERMARKET का हमें नामकरण करना है तो राम, अरे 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 क्या हो रहा है ये? और भाई थोड़ा देख के चलाओ बे गाड़ी, ये क्या था? हद हो गई भाई। मैं बोला ये सीन हो गया इधर। हाँ तो ये है अपना SUPERMARKET. और उसके अलावा ये तीन माले की बिल्डिंग हम खरीद पाएंगे क्या? नाम कर भाई, गेम डेवलपर अगर ये देख रहा है तो पहले इसको फिक्स कर ले मामे, उसके बाद सभी चीजें करना। क्या बोलूँ, गाड़ी आके निकाल के ले जा रही है हमको भाई। यहाँ पे एक क्लोजेट का बैनर है, इसे हम ओपन भी कर सकते हैं, मतलब जब सामान लाएंगे तब ओपन करेंगे। SUPERMARKET का नाम हम लोग चेंज नहीं कर पाएंगे, मे बी कंप्यूटर में चेक करते हैं भाई। बैंक भी है, अच्छा अगर हमको बेसिक लोन वगैरह लेना है तो लोन भी ले सकते हैं। डेली इंटरेस्ट रहेगा zero point zero one percentage, भाई बहुत बहुत ही ज़्यादा लो है। और साथ ही में मेरे पास पैसे कितने हैं? पचास डॉलर। ओ ब्रो पचास डॉलर में कुछ भी नहीं होगा सीरियसली ब्रो। ये क्या है? पचास डॉलर में मैं SUPERMARKET को प्रॉफिटेबल कैसे बनाऊंगा? बेक कैसे करता है भाई? अच्छा ये हो गया। मार्केट में प्रोडक्ट और फर्नीचर भी बिक रहा है। प्रोडक्ट में क्या है भाई? डिस्प्ले शेल्फ, यूनिट प्राइस है बारह यूनिट दो डॉलर के आएगा, मतलब टू पॉइंट नाइनटी नाइन, तीन डॉलर का एक यूनिट आएगा। भाई मैं सही मैथमेटिक्स लगा रहा हूँ ना, फिर पता लगा मैं गलत मैथमेटिक्स लगा रहा हूँ। ये है चौकी पिक, ओके चौकी पिक है, ये है स्लाइस ब्रेड और ये है फ्लोर। I think ये लोट बोलते हैं ना हम लोग, जो गेहूँ आता है वो गेहूँ का चूरन आता है, लोट जिसे बोलते हैं। ऑयल है, पास्ता है, शुगर पाउडर है। तो देखो रियली लाइफ में हमें क्या चाहिए, सुबह उठते ही हमें चाहिए ब्रेड। I think हमें ब्रेड खरीदना चाहिए जो कि बारह पीस हमको मिलेंगे वन डॉलर के। आ, ये वन डॉलर का तो बारह डॉलर का आएगा और टोटल होता है eleven point eight eight dollar. I think हमें एक ये खरीदना चाहिए। उसके अलावा ऑयल I think चाहिए, बट सुबह में ऑयल का ज़रूरत नहीं पड़ता, सुबह में लोग पास्ता भी खाते हैं। I think हमें पास्ता भी खरीद लेना चाहिए जो कि वन डॉलर पर वन यूनिट आएगा। अब इसको बेचेंगे कैसे और उसमें प्रॉफिट हम कैसे निकालेंगे वो बात की बात है। अभी भी मेरे पास पचास डॉलर है तो अच्छा कार्ट में चीज़ें जा रही है। मैं बोला दो चीज़ खरीदा फिर भी क्यों नहीं हो रहा है। फ्लोर चाहिए, लोट मतलब दो पैर का खाने के लिए, शुगर भी चाहिए, आ, सबको चाहिए, चाय वगैरह सुबह में बनाते हैं तो तो ये चार चीज़ हम लोग रखने वाले हैं और थर्टी नाइन डॉलर का हमारा बिल बन रहा है, परचेस कर लेते हैं। सामान आएगा कहाँ पे ये बताओ। अभी मेरे पास सिर्फ सिक्स डॉलर ही बचे हैं भाई, ये पचास डॉलर में मुश्किल तो जाएगा। एक मिनट मेरे को ना कंप्यूटर सही से चेक करने दो और क्या है। तो भाइयों एक और चीज़, आप लोग इमेजिन करो आप कंप्यूटर स्क्रीन पे बैठे हो और ढेर सारे पैसे कमा रहे हो। I think imagine करना मुश्किल होगा, बट Pocket Broker ऐप की वजह से अभी मुश्किल नहीं है। आप लिटरली Pocket Broker ऐप पे जाके ट्रेड्स बना के पैसे कमा सकते हो। आप में से बहुत सारे लोग ये भी बोलोगे यार अज्जू भाई ट्रेड्स बनाना हमें नहीं आता है, तो Pocket Broker ऐप ने आपके लिए वो भी आसान कर दिया। आपको डेमो अकाउंट में पचास थाउजेंड डॉलर दे दिए जाएंगे जिससे आप लोग ट्रेड्स बनाना सीख सकते हो। बट अगर फिर भी नहीं सीख पाते हो तो वहाँ पे एक्सपर्ट भी है, उनके ट्रेड्स कॉपी करो और पैसे कमाना स्टार्ट कर दो। और हाँ, अगर साथ ही में आप लोग टोटल प्रोमो कोड का यूज करते हो फर्स्ट डिपॉजिट करते टाइम को, आपको मिलेगा साठ टका एक्स्ट्रा कैश, मतलब आपके अमाउंट के ऊपर। तो मैं तो जा रहा हूँ इस गेम के बाद Pocket Broker ऐप पे ट्रेड्स करने के लिए और पैसे कमाने के लिए, तो आप भी आ जाना। बट अभी गेम में जाते हैं। मैनेजमेंट में है प्रोडक्ट लाइसेंस, मतलब अगर हम कोई नई चीज़ बेचना चाहते हैं, जैसे बोतल वाटर जो पानी का बोतल आता है उसे बेचना चाहते हैं तो हमें उसका एक परमिट लेना पड़ेगा, एक लाइसेंस लेना पड़ेगा, वरना हम नहीं बेच पाएंगे। और वो मिलेगा हमको लेवल थ्री पे दो सौ डॉलर का। भाई ये गेम कुछ ज़्यादा ही रियलिस्टिक नहीं है क्या? बट पानी का बोतल बेचने के लिए कौन लाइसेंस लेता है, ये भी चीज़ सोचने वाली है। और बिल से अगर हम बिल्स पे करना चाहते हैं तो मैं तो वैसे बिल्स नहीं पे करूँगा। ये कौन से बिल है? ग्रोथ, ओ भाई अगर हमको दुकान SUPERMARKET बड़ा करना है तो साढ़े तीन सौ डॉलर का हम लोग एक्सपेंड भी कर सकते हैं, और ये एक्सपेंड होता है ट्वेंटी थ्री लेवल तक। क्रेजी भाई। हायरिंग कैशियर भी हम लोग हायर कर सकते हैं जो कि हर दिन लेगा अस्सी डॉलर और हायरिंग कॉस्ट हंड्रेड डॉलर। ओ भाई ये तो भाई बहुत ज़्यादा लेवल पे आएगा ना, उसके बाद कर पाएंगे। स्टोरेज है जो कि हम लोग परचेस कर सकते हैं। अच्छा हमने जो पास में स्टोरेज देखा था ना वो वन थाउजेंड डॉलर का हमें मिलेगा। Customization coming soon, I think जो हम लोग SUPERMARKET का नाम रखना चाहते हैं वो सब आने वाले टाइम में हमें मिलेगा। मार्केट से जो सामान मिलाया वो कहाँ पे आया है वो देखने दो। मिलाया क्या जो ऑर्डर किया वो यही सामान है ना? हाँ ये उठाया। इंटरनेशनल डिलीवरी, भाई साहब गेम तो तड़ी पार है। अभी इसको मेरे को इधर ही रखना है ना? हाँ अच्छा भाई ये तो ओपन भी हो गया बक्सा। जो मैं देख रहा हूँ ये सच है क्या? मैंने सुसु मंगवाया है, देखो हद हो गई भाई, ये गेम में कुछ भी नाम दे रहे हैं लोग। सुसु चलो चलो, ये बक्सा अभी I think का, अच्छा यहाँ पे ही फेंकना है, देखो आ गया। अभी ये वाला बक्सा लेते हैं। ये है I think floor, मतलब जो हमने वो मंगवाया था ना, क्या बोलते हैं इसको, आ, इसका नाम मैं भूल रहा हूँ। प्रोडक्ट मस्ट बी सेम, हाँ ये लो ना, हम तो डाल ही रहे हैं यहाँ पे। ये लोट हमने जो आटा मंगवाया था, आटा बोलते हैं ना। अच्छा ये क्या हो रहा है, यहाँ पे कुछ तो आ रहा है, एक मिनट इसको भी मैं फेंक देता हूँ, उसके बाद वो देखेंगे। अभी ये क्या है, अच्छा ये पास्ता है, I think जो हमने पास्ता मंगवाया था वो भी आ चुका है, इसको हम लोग यहाँ पे रखते हैं। भाई मेरे को ना इसके पहले भी मैंने ऐसा एक गेम खेला है, बट उसमें ये वाली सुविधा नहीं थी। मेरे को इस गेम में ये अच्छा लगा कि ऑटोमेटिकली आइटम प्लेस हो रही है। ये सैंडविच है, सैंडविच तो भाई सुबह में सबको चाहिए। सैंडविच मतलब वो ब्रेड आता है ना, वो ब्रेड है, तो ये रख दिया यहाँ पे ब्रेड। और अभी मेरे पास चारों चीज़ें मैंने रख दी है। I think मेरे को स्टोर ओपन करना चाहिए। स्टोर ओपन से पहले ये क्या हो रहा है, एक मिनट मेरे को चेक करने दो भाई, फिर हमको पता लगा बाद में कि लफड़ा हो गया। एक मिनट, ये क्या है, अच्छा यहाँ से क्लिक होगा। Average cost one point fifteen dollar और मार्केट प्राइस है चार पॉइंट एटी थ्री डॉलर। हम्म ये कैसे काम करता है? मे बी एक यूनिट जो मतलब हम एक डब्बा बेचेंगे वो हमको आया है, मतलब जो हमें घर पे पड़ा है वो एक पॉइंट फिफ्टीन डॉलर का पड़ा है और एवरेज कॉस्ट मतलब वही रहेगा, बट हम लोग इसको ना मार्केट प्राइस चार पॉइंट एटी थ्री डॉलर तक में बेच सकते हैं, जो कि मार्केट में बिकेगा। तो हाँ हमको ना ये पाँच में बेचना चाहिए, जो इतना बोल रहे इसमें नहीं बेचना चाहिए। पाँच डॉलर का एक पीस मिलेगा, I think छः का बेचते हैं। छः में मिलेगा आपको सुसु, और ये शुगर पाउडर है सच बताऊँ तो। अच्छा अब हर जगह पे हमें लिखना पड़ेगा क्या? अच्छा ये फ्लोर वो इसका है प्राइस, हाँ आटे का प्राइस भी zero point seventy three, market price है थ्री पॉइंट सेवन वन, मतलब हम लोग दो डॉलर से ज़्यादा का प्रॉफिट कर रहे हैं। ये अच्छा लग रहा है भाई, प्रॉफिट सिस्टम तो अच्छा है, तो ये तो आराम से प्रॉफिटेबल बन सकता है। मैं पाँच का बेचूंगा और मेरा जो प्रॉफिट इसमें होएगा वो चार डॉलर का आराम से, मतलब पर यूनिट हमें चार पॉइंट ट्वेंटी वन डॉलर का प्रॉफिट हो रहा है अभी। और इसमें अगर हम देखें तो चार पॉइंट एटी फाइव डॉलर का प्रॉफिट हो रहा है, तो ऐसे तो हम लोग का निकल पड़ेगा भाई। अभी देखना है तो यहाँ पे ये ब्रेड कितने के हम लोग बेच सकते हैं। एवरेज प्राइस है इसका three point nine six dollar और हम लोग खरीदा है जीरो पॉइंट नाइन नाइन में एक पीस, तो हमें इसको बेचना चाहिए पाँच में और इसमें हमें प्रॉफिट मिलेगा चार डॉलर का। सेम पास्ता के साथ भी वही होगा, पास्ता भी थ्री पॉइंट, तो हम लोग इसको छः में बेचेंगे। पास्ता सबसे महंगे, इसमें हम लोग सबसे ज़्यादा प्रॉफिट कमाएंगे पाँच डॉलर का पर यूनिट। तो अभी के लिए हम लोगों ने सारी चीज़ का प्राइसिंग कर दिया है, बस अभी हमें स्टोर ओपन करना है। क्लोज है ना, इसको करता है ओपन। और कस्टमर आना स्टार्ट हो गया क्या? अरे वाह, माँ कसम, जैसे ही ओपन किया कस्टमर बाहर ही खड़ी थी। ओके एक मिनट, हमें यहाँ पे जाना है क्या? क्या बात है। अच्छा इसने ये खरीदा क्या? आ, आटा खरीदा है और रोकड़ा दे रही है भाई, रोकड़ा अप्रूव करना है इसका। हमें छः डॉलर इसने दिया है और इसका हमें पाँच डॉलर कट करना है, मतलब इसको एक डॉलर देना है ना। ये लो बहन आपका एक डॉलर, और अप्रूव करने के लिए स्पेस दबाना है। डन हो गया।
भाई बिलिंग करना तो काफ़ी आसान है। ओ बहन यार इसने कुछ खरीदा नहीं, क्या बात है। हमारे भाई साहब एक आया है, पहला लड़का आया है हमारे शॉप पे, अब तक तो लड़कियां ही आ रही थी। भाई हुआ क्या? ओ अच्छा, इसको प्राइसिंग हाई लगा क्या पास्ता का, तो इस वजह से चली गई। और बिल इसका बनता है छः डॉलर, तो छः डॉलर हम लोग कट कर देंगे और उसके बाद जाने देंगे। ये तो काफ़ी आसान था। आटा भाई सब लोग तो ये देने लगे हैं, कार्ड स्वाइप कर रहे हैं, क्या बात है। इंटरनेशनल शॉप हमने ओपन किया है ना, इस वजह से मैं भी हमें ऐसे पच्चीस डिलीवरी कंप्लीट करनी है एंड उसके बाद हम लोगों का लेवल अपग्रेड होगा मे बी। और अभी के लिए हमारे पास बाईस डॉलर वापस हो चुके हैं। हमने पचास डॉलर हमारे पास थे, इन्वेस्टमेंट हमने किया था चालीस डॉलर का। और देखेंगे कि ये सारी चीज़ें बीच मतलब बिक जाएगी, उसके बाद हमारा अमाउंट कितना होता है, मतलब प्रॉफिट कितना होता है वो पता लगेगा। बट हाँ सभी चीज़ें बेच देते उसके बाद देखेंगे भाई ये चीज़ को। तो pasta is too expensive I think. मेरे को ना पास्ता का प्राइस थोड़ा कम करना पड़ेगा। लाओ कार्ड दो, एक मिनट, ये छः डॉलर का है ना, ये लो। मेरे को पास्ता थोड़ा सस्ता करने दो। अगर इतने महंगे में पास्ता बेचूंगा ना तो मैं भी कोई खरीदेगा नहीं। इसको ना मैं पाँच डॉलर कर देता हूँ ताकि प्रॉफिट कम होगा, बट सब लोग खरीदे तो गए कम से कम। अभी इसका हो गया आ, अच्छा इसको आटा चाहिए ना, पाँच डॉलर। भाई पाँच डॉलर के लिए स्वाइप मत कराओ यार, रोकड़ा दो ताकि हमारे पास भी थोड़ा ब्लैक मनी बने। वैसे मेरे को स्टोरेज वगैरह भी अपग्रेड करना है, बट ये पच्चीस ऑर्डर कब तक कंप्लीट हो गए ये देखने वाली बात रहेगी। ये ऑर्डर के बाद मेरे स्टोर का लेवल टू होना चाहिए। रोकड़ा दिया है, क्या बात है। इसको चाहिए चार रुपीस, मतलब चार डॉलर चेंज। ये लो, ये हो गया। अभी आ जाओ, आपने क्या खरीदा? ये बात, ये लाओ कार्ड। कार्ड में हमें कट करने हैं दस डॉलर। भाई ये कार्ड सिस्टम बहुत बढ़िया है। हो चुका है हमारा लेवल टू और रात भी हो चुकी है। I think मेरे को स्टोर अभी बंद करना चाहिए। और कार्ड दे दो भाई। I think एक मिनट मेरे को लाइट ऑन करने दो, हमारे पास लाइट का एक फीचर है ना। एक मिनट भाई, लाइट ऑन करता है। ये हुई ना बात। हम रात को भी स्टोर ओपन रख रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। लेवल टू का स्टोर होने के बाद हमें कौन सी चीज़ मिलने वाली थी? एक मिनट, मैनेजमेंट में जाते हैं। लाइसेंस हमें मिलेगा लेवल थ्री पे, ग्रोथ हमें मिलेगा लेवल टू पे, साढ़े तीन सौ डॉलर का हमको मिल सकता है एक्सपेंड। मतलब हम लोग हमारा स्टोर चार बाई चार वो कर सकते हैं एक्सपेंड, बट उसके लिए लेवल चार चाहिए। लेवल चार तो नहीं है हमारे पास, टू ही है। उसके अलावा हायरिंग हम लोग कर सकते हैं लेवल टेन पे। स्टोर वगैरह तो सब ठीक ही है। वन थाउजेंड डॉलर में कहीं से लाऊंगा, मतलब अभी हमारे पास कुछ भी नहीं है, अभी बस हमें सामान बेचना है बस। और अभी भी मेरे पास काफ़ी सारा सामान पड़ा हुआ है और वन हंड्रेड डॉलर में क्रॉस कर चुका हूँ भाई। ये बात, लाओ कार्ड कितने देने हैं? आपका क्या सामान है बहन? ये लो, सुसु खरीदा क्या आपने? ये बात, इसके मेरे को कट करने हैं बारह डॉलर। अभी अंकल आपने क्या खरीदा? पास्ता। पास्ता भाई पहले नहीं लोग खरीद रहे थे, बट अभी खरीद रहे हैं। चेंज चाहिए फोर्टी फाइव डॉलर का, ट्वेंटी ट्वेंटी पाँच, और ये हो चुका है आपका चेंज। Let's go. अभी मेरे को ना पच्चीस ऑर्डर कंप्लीट करने हैं, बट अभी तक मैं अठारह ही ऑर्डर कंप्लीट कर पाया हूँ, थोड़ा रुकना पड़ेगा। रात दिन काम करेंगे हम लोग स्टोर को प्रॉफिटेबल बनाने के लिए। तो भाई ये स्टोर पे काम करते करते अभी रात हो चुकी है। Press enter to finish the day.
अच्छा एंटर दबाना है क्या? चलो हमारा डेली स्टेटिस्टिक्स आ चुका है और कस्टमर जो कि हमारे पास आए थे वो है आ, कितने आए थे, चौदह, टोटल कस्टमर बाईस आए थे, जिसमें से चौदह कस्टमर सेटिस्फाइड हुए, मतलब उनको मज़ा आया। और एक्सपेंसिव प्रोडक्ट फाइंड किया उन लोगों ने, फाउंड किया नाइन। भाई ये तो बहुत बड़ी बात है। स्टोर लेवल प्लस हुआ नाइन्टी फाइव, इनकम हमारा हुआ one twenty three, supply cost हुआ माइनस फोर्टी थ्री, ऑल ओवर हमारा जो टोटल प्रॉफिट है वो सेवेंटी नाइन डॉलर और बैलेंस अभी हमारा है वन ट्वेंटी नाइन। मतलब अच्छा पहला दिन काफ़ी सही था। अभी हम लोग डे टू पे आ चुके हैं। स्टोर क्लोज इसे ओपन कर देते हैं और बिल वगैरह देख लेते हैं। कुछ तो बिल्स का नोटिफिकेशन आया था। भाई बिल्स किधर है भाई, एक मिनट रुको, इधर से ही करना है ना। मैनेजमेंट बिल्स में तो बिल्स है ही नहीं भाई। तो ये नोटिफिकेशन क्या आया था स्टार्टिंग में? I think मैंने रीड नहीं किया और फटाफट से वो कर दिया। तो अभी के लिए हम लोगों ने चौबीस ऑर्डर कंप्लीट कर दिया है और पच्चीस ऑर्डर कंप्लीट करना है, बट मेरा सामान जो है वो खत्म होने के लिए आया है, तो हम लोग फटाफट से और भी सामान ऑर्डर कर लेते हैं ताकि हमारा शॉप चलता रहे। इस बार प्रोडक्ट से हम लोग खरीदने वाले हैं वापस से ब्रेड, जो कि ब्रेड हमने काफ़ी सारी बेची है इसलिए, और ये भी बहुत जल्दी ख़त्म हो गया था। I think ये दोनों चीज़ें ज़्यादा खरीदेंगे। पास्ता नहीं चाहिए, शुगर ये खरीदते हैं। ऑयल हमने लास्ट टाइम नहीं खरीदा था तो ऑयल खरीदेंगे। और ये चोको पिकी क्या है पता नहीं यार, चोको पिकी <laughs> ये इसका नाम बहुत खतरनाक है भाई, सॉरी यार। तो अभी ये कर देते हैं परचेस, let's go. अभी हम लोग करने वाले हैं भाई क्या ये क्या खरीदा बहन तुमने ये सब? आ जाओ, ये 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 और इसको मेरे को देना है। अच्छा सही है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी इसने ख़रीदा है, कुछ तो बोल के गया यार, मैं रीड नहीं कर पाया क्या उसने बोला, बट कुछ तो बोला है। सामान जो मैंने ख़रीदा वो आ गया क्या इसका? अरे एक मिनट, चलो इसको ना थोड़ा लेट करवाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, बट तब तक ना हम लोग यहाँ पे सामान रख देते हैं। भाई ये रहा अपना सुसु जो कि हम लोग सेल करने वाले हैं। ये डब्बा फेंक देते हैं। बाय the way कोई गलत डायरेक्शन में मत लेना कोई भी चीज़ को। ओके हमारा ऑब्जेक्टिव ख़त्म हो चुका है, क्या बात है। ये लो कार्ड लाओ, पाँच डॉलर के लिए कार्ड मत दो रे। अभी चाहिए हमें product purchase licence using computer. Okay हमें ना एक परचेस लाइसेंस खरीदना है, और उससे पहले सामान का मैं बिल कर देता हूँ जो कि है थर्टी नाइन डॉलर। इसे वापस देना है ना, टेन पाँच एक दो तीन चार, ये हो गया। अभी सामान वगैरह तो सब मैं करूँगा, थोड़ी देर ना मैं क्लोज़ कर देता हूँ शॉप को और लाइसेंस खरीद लेता हूँ। भाई एक मिनट को, लाइसेंस कहाँ पे है? मैनेजमेंट, और यहाँ पे है प्रोडक्ट लाइसेंस जो कि मेरे को टू हंड्रेड डॉलर का मिलेगा। अरे यार ये तो गलत है ना, मेरे को लेवल थ्री चाहिए, लेवल थ्री करना पड़ेगा, उसके बाद मैं लाइसेंस खरीद पाऊँगा। और सामान भी अभी अटका हुआ है, सामान सभी रख देता हूँ, उसके बाद देखते हैं। ऐसे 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 ऐसे। तो अभी के लिए मेरे को एक ही चीज़ नहीं समझ रही कि शॉप को बंद करने का टाइम क्या है, क्योंकि ऑलरेडी नौ बज चुके हैं बट शॉप अभी तक ओपन है। भाई काफ़ी सारा सामान खरीदा है। वो एक गलती मैंने कर दी, अरे यार ये गलती मैं कैसे कर सकता हूँ? तेरह डॉलर, इसको रिटर्न में छः डॉलर देना है ना भाई, ये ले। आ, नहीं यार मैं ये तो नहीं कर सकता हूँ। I think मैं वापस कैसे लूँ पैसे? अच्छा ऐसे क्या, ये लो ये लो, सात डॉलर।
एक मिनट एक मिनट एक मिनट, मैं शॉप बंद करता हूँ क्योंकि मैंने प्राइसिंग सेट नहीं करी है अब तक। बंद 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 बंद। अभी इन लोगों को तो सस्ते में मिल जाएगा, बट प्राइस करना बहुत ज़रूरी है। कार्ड लाओ, नो डॉलर। भाई हम लोग जैसे खरीदा था वैसे का वैसा बेच रहे हैं, प्राइसिंग करना मैं भूल गया। आ, इसमें ना एक चीज़ मेरे को बुरी लगी, वो ये है कि भाई इन लोगों को एक फीचर देना चाहिए जिसमें, अच्छा this is theft, theft नहीं है यार, तुम लोग पॉइंट में मैं पैसे कहाँ से ला के दूंगा बताओ, या तो कार्ड ही यूज़ करो फिर। पाँच छः पाँच, I think इसका प्राइसिंग बाकी है बस, बाकी सबका ऑटोमेटिक प्राइस सेट है, जो कि मुझे अच्छा लगा। जो कि मार्केट प्राइस है इसका चौकी पिक का छः डॉलर और अभी हम लोग बेच रहे हैं दो डॉलर का, तो I think मेरे को ना इसको एट डॉलर में बेचना चाहिए, मार्केट प्राइस से थोड़ा हाई, ताकि हमारा प्रॉफिट थोड़ा बढ़े, फाइव डॉलर, क्योंकि हमें तीन सौ डॉलर चाहिए वाटर बोतल का लाइसेंस खरीदने के लिए, जिससे हम पानी भी बेच सके। I think अभी रात हो चुकी है, डे फिनिश कर सकते हैं, let's go. तो बस अभी हमारे तीन सौ डॉलर होने ही वाले हैं इस ऑर्डर के साथ। ये बात अठारह डॉलर मिल चुके हैं। अभी हम लोग पानी बेचने के लिए लाइसेंस खरीद सकते हैं। लाओ भाई पैसे दो, कितना चेंज चाहिए? चेंज चाहिए ही नहीं क्या आपको? ये बात भाई मेरे को ना लाइट ऑन करने दो क्योंकि मेरे को खुद को कुछ भी नहीं दिख रहा है। टेन डॉलर देने हैं ना, ये लो, चलो लाइट ऑन कर देते हैं। भाई इसमें ना ऑटोमेटिक लाइट का होना चाहिए तब मज़ा आएगा। चलो तीन सौ अड़तालीस डॉलर हो चुके हैं। अभी हम लोग खरीदने वाले हैं लाइसेंस, और ये लाइसेंस मैं खरीदूंगा, ये कॉफ़ी डार्क रोस्ट, मतलब तीन चार चीज़ों का लाइसेंस मिल रहा है क्या? अंडे का भी मिल रहा है, अंडे भी बेच सकते हैं, दूध भी बेच पाएंगे और ब्लैक टी भी बेच पाएंगे। मतलब बहुत सारे चीज़ों का लाइसेंस हमें दो सौ डॉलर में मिल रहा था। मेरे को पहले लगा पानी के बोतल का ही मिल रहा है। चलो ठीक है, आ, ये लाइसेंस तो मैंने खरीद लिया। अभी चीज़ें कहाँ पे मिलेगी? I think इसमें मार्केट में ही मिलनी चाहिए। हाँ मार्केट में ही है भाई। ये यूनिट प्राइस बढ़ चुका है पास्ता का, देखो वन फोर्टीन हो चुका है और उसके पास में ग्रीन एरो आ चुका है। बोतल वाटर बोतल खरीदेंगे। अभी मेरे पास वन फोर्टी एट डॉलर है ना, अंडे खरीद लेते हैं। अंडे सुबह में चाहिए, दूध भी सुबह में चाहिए, तो I think अंडे और दूध, ब्लैक टी भी चाहिए, कॉफ़ी भी चाहिए रहती है, चीज़ भी चाहिए रहती है, और शुगर पाउडर तो है ही है। तो ये सभी चीज़ें हमने मंगवा ली है। टू भाई साहब टू टू सेवन मतलब दो सौ सत्ताईस डॉलर हो रहे हैं और मेरे पास वन फोर्टी एटी डॉलर है। थोड़ी बहुत चीज़ें हटानी पड़ेगी, इसे हटा देते हैं। अंडे मैंने दो मंगवाए ना, वो एक ही यूनिट कर देते हैं, अब हो जाएगा ऑर्डर। ऑर्डर मैं कल सुबह में कर सकता हूँ क्या? चलो कोई ना, ऑर्डर सुबह में करेंगे। अभी मैं ये दिन को ख़त्म करूँगा सभी लोगों का ना ये ऑर्डर लेके। तो इसी के साथ हम लोग डे थ्री भी करने वाले हैं ख़त्म। और तीसरे दिन पे हमने टोटल ट्वेंटी फाइव कस्टमर देखे, जिसमें से तीन को चीज़ें एक्सपेंसिव लगी, तो काफ़ी अच्छा रिपोर्ट है ये। और उसी के साथ हमने अपग्रेड कॉस्ट जो कि दो सौ डॉलर दिया, वरना नेट प्रॉफिट हमारा two hundred forty nine dollar था। ऑलरेडी हम लोग काफ़ी प्रॉफिट में है, पचास डॉलर से स्टार्ट किया था, अभी काफ़ी प्रॉफिट हमारा हो चुका है। बट हम लोग ना चीज़ें अपग्रेड कर रहे हैं, इस वजह से प्रॉफिट दिख नहीं रहा है सच बताओ तो, वरना काफ़ी प्रॉफिट किया है। अभी मेरे को ना ये मार्केट में जो कार्ट में है वो सभी सामान परचेस करने दो, और ये सभी सामान अभी आ चुका होगा। दुकान को थोड़ा बंद ही रखेंगे अभी, जब तक हम लोग ये सामान को रख नहीं देते तब तक। अभी यहाँ पे इसको मैं ऐसे रखूँगा, एक मिनट, अच्छा The product place need fridge. हम लोगों ने फ्रिज नहीं खरीदा बट सामान अभी से हमने खरीद लिया। ये तो लफड़ा हो गया भाई। अभी ये मैं बक्सा कैसे बंद करूँ? अच्छा वो तो जाएगा। अभी मैं इसको ना यहाँ पे ड्रॉप कर देता हूँ भाई। अभी ये विदाउट फ्रिज में ये सामान को रखूँगा भी कैसे? और इवन चीज़ भी मैंने खरीदा, वो चीज़ ही था ना। एक मिनट रुको, ये चीज़ ही था क्या? I think पता नहीं क्या था। अभी इसको भी फ्रिज नहीं चाहिए ना। मिल्क वगैरह जो चीज़ें होगी, ये क्या है पता नहीं ये क्या है। हमें फ्रिज खरीदना पड़ेगा। फ्रिज कहाँ से लाएंगे? लफड़ा तो हो चुका है। सामान का नाम, अच्छा ये टी थी, मतलब चाय थी जो बोले तो अपने लैंग्वेज में। दूध को भी तो फ्रिज चाहिए रहेगा। अरे यार ये बहुत लफड़ा है। अभी मेरे को फ्रिज के लिए बहुत जल्दी पैसे जमा करने पड़ेंगे। अरे यार मैं इसको रखूँ कैसे? अच्छा ये सही रखना होता है क्या? ये लो। अंडे रखने के लिए फ्रिज चाहिए रहेगा क्या? मेरे को लगता है अंडों के लिए भी, अरे यार इसके लिए भी फ्रिज चाहिए। लफड़ा हो चुका है भाई ये तो बहुत गंदा वाला। अब ये क्या है? वाटर बोतल के लिए भी फ्रिज चाहिए रहेगा क्या? अरे भगवान श्री कृष्ण, ये क्या हो रहा है मेरे साथ? ये तो गलत बात है भाई, ये तो मैंने नहीं सोचा था। अरे गिरा दिया सब सामान। कोई ना, इसको ओपन करते थोड़े पैसे कमाते। फ्रिज कितने का है वो मेरे को देखने दो भाई एक बार। ये तो नया प्रॉब्लम सामने आ गया भाई। फ्रिज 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 स्टोरेज है ना ये। फ्रिज कहाँ पे मिलेगा? रेंट कर सकते हैं हम चीज़ों को। बिल, अच्छा ये लो पे कर दिया भाई, ये तो बिल तो पे कर दिया मैंने। आ, बैंक से हम लोन ले सकते हैं। फ्रिज कहाँ पे है? अच्छा फर्नीचर में फ्रिज रहेगा ना। अच्छा ये रहा, दो सौ डॉलर का ही फ्रिज है। Let's go भाई, हम लोग फ्रिज खरीद सकते हैं, सिर्फ दो सौ डॉलर का है। और हमारे पास सामान अभी भी काफ़ी सारा पड़ा है जिससे फ्रिज आ जाएगा इतने में। तो ये बात अभी हम लोग लॉस में चले जाते बट ठीक है। आ, इसको वापस कितने देने हैं? वापस कुछ भी नहीं देना है। क्लाउन फाइंड, अच्छा पानी का बोतल तो बहन मेरे को भी चाहिए बट मैं क्या करूँ बताओ। लाओ कार्ड दो, पाँच पॉइंट पचास डॉलर। तो अभी के लिए मेरे पास दो सौ डॉलर हो चुके हैं, हम लोग फ्रिज खरीद सकते हैं। बट ये वाला ऑर्डर मैं कंप्लीट कर देता हूँ, उसके बाद हम लोग फ्रिज खरीदेंगे। भाई सामान सभी का सभी खत्म हो चुका है, चाय और ये ब्रेड का एक ही पैकेट बचा हुआ है, बाकी सब हमने बेच दिया, तब जाके दो सौ बीस डॉलर हुआ है। मार्केट फर्नीचर में ये लिया हमने ये वाला फ्रिज दो सौ डॉलर का, इसको मैं मंगवा लेता हूँ। कब तक आएगा भाई ये? लाओ भाई तब तक आपका ऑर्डर मैं कंप्लीट करता हूँ। ये लो कार्ड दे दो, ट्वेंटी वन डॉलर। भाई प्रॉफिट इतना नहीं है यार SUPERMARKET में, मेहनत बहुत ज़्यादा है बट प्रॉफिट इतना ज़्यादा भी नहीं है। है प्रॉफिट बट दिखता नहीं है ना, चीज़ें ही हम लोग खरीद रहे हैं खरीद रहे हैं, ऐसा हो रहा है। फ्रिज आ चुका है, अभी इस फ्रिज को मैं रखूँगा कहाँ पे? I think मेरे को ना फ्रिज यहाँ पे रख देना चाहिए, ये वाली जगह पे, और इसमें मेरे को सामान रख देना चाहिए। भाई लोग भी कस्टमर भी आ गए, फटाफट हमें करना पड़ेगा। ये लो दूध, ये रख दिया हमने यहाँ पे दूध। और बाकी भाई ये कितने पैकेट है? बहुत सारे। I think हम लोग इतना ज़्यादा वो नहीं कर सकते। अभी मिल्क नहीं रखेंगे, अभी हम रखते हैं ये क्या है, अंडे। भाई अंडे सबको चाहिए, ये लो अंडे यहाँ पे रख दिए।
ऐसे ऐसे ऐसे। और अभी ये इधर भी अभी भी पैकेट में पड़ा हुआ है ना, I think इसको क्लोज करके आ, एक मिनट यहाँ पे रख देता हूँ डब्बा। बाय the way इसी बात पे वीडियो को लाइक कर देना और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन दबा दो। हम लोग काफ़ी क्लोज है चालीस मिलियन सब्सक्राइबर फैमिली के, तो please like share and subscribe. कितने पैसे बने आपके? आपको कितने साठ डॉलर वापस देना है ना, ये लो भाई। मैंने ना प्राइस सेट नहीं करा, इसका प्राइस भी सेट करना है मेरे को। इसका एवरेज प्राइस साढ़े तीन डॉलर के आसपास मिल सकता है। हम बेचेंगे पाँच में अंडे और दूध बेचेंगे हम लोग तीन डॉलर में। बहुत ज़्यादा प्रॉफिट नहीं है बट हाँ ढाई डॉलर के आसपास हमारा प्रॉफिट है, सवा दो डॉलर। अभी सो जाते हैं और कल सुबह में देखेंगे। अभी डे फोर में हमने कितनी कमाई करी, तेईस कस्टमर टोटल आए थे, जिसमें से चीज़ें काफ़ी ज़्यादा उन लोगों को जो चाहिए वो नहीं मिली है, सोलह चीज़ें नहीं मिली है। काफ़ी प्लस हुआ, काफ़ी माइनस हुआ। ऑल ओवर हम लोग सेवेंटी फोर डॉलर बैलेंस हमारे पास बचा है, बट प्रॉफिट में हम लोग माइनस एक सौ आठ डॉलर है। चीज़ें काफ़ी खरीदी, काफ़ी अपग्रेड किया इस वजह से। तो अभी हम लोग ना स्टोर कर देते हैं ओपन, बाकी सब ठीक ही है। I think मेरे को लगता है अभी ना हमें यहाँ पे इस वीडियो को खत्म करना चाहिए। बाय the way अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर देना, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन भी दबा देना। और अगर इसका पार्ट टू चाहिए तो इस वीडियो पे पाँच लाख कमेंट, पाँच लाख कमेंट नहीं, पाँच लाख लाइक और एक लाख कमेंट कर देना। साथ ही में अगर ये चीज़ हो जाती है ना तो मैं रियल लाइफ में भी SUPERMARKET ओपन करूँगा। बट इसके पार्ट टू के लिए हम लोग तीन लाख लाइक ही रखते हैं और पचास हज़ार कमेंट रखते हैं पार्ट टू के लिए। बट रियल लाइफ में सुपर स्टोर में बना हुआ ऐसा आप लोग चाहते हो तो पाँच लाख लाइक और एक लाख कमेंट। मिलेगी एक नए वीडियो में, तब तक के लिए सबको बाय बाय। I hope आप लोगों को मजा आया होगा। मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर।